जैपूर में फिर सामने आया हिट एन रन का मामला स्कॉर्पियों ने मारी बाइक सवार को टक कर हाथ से में एक की मौत एक खायल घटना के बाद कार चालग कार सहत पराद लाल रंकी बाइक पर बैठा ये शक्स है दीपक चौतरी जो पेशे से एक दवा कंपनी का एमार था मगर अफसोस स्मार्ट कद काठी का ये शक्स अब इस दुनिया में नहीं है जिस बाइक पर वो बैठा है वो बाइक उसने एक महिने पहले ही खरीदी थी लेकिन वो नहीं जानता था कि वो बाइक ही उसकी मौत का कारण बनेगी क्योंकि राजधानी में अंधेरा होते ही सडकों पर रफतार के रूप में मौत दौडने लगती है राद के ग्यारह बजे थे जैपुर की सडकों पर गाडियां तेज रफतार से दोड रही थी मामला आदर्श नगर थाना इलाके के गोविंद मार्क का है जहां मौत सडकों पर रफतार के रूप में घूम रही थी रही जाते शराप पी कर गाड़ी भगा रहे थे गोविंद मार्क पर के स्कॉर्पियों ने एक बाइक सवार दीपक चौधरी को टक कर मार दी टक कर इतनी जबदस थी कि बाइक सवार दीपक चौधरी की मौके पर ही मौत हो गई मौत हो गई तो वहीं उसके सार भाइक पर पीछे बैठा युवद मांग सिंग कमभी रूप से खायल हो क्या जिसका उपचार SMS अस्पताल में चल रहा है पुलिस को मौके से टूटी हुई शराब की बोतल मिली है जिससे अनुमान लगाया जा रहा है कि स्कॉर्पियो सवार ने एकस्टिडेंट के बाद शराब की बोतल को वहीं फेग दिया और वहां से फरार हो गया दीपक की मौत हो गई और पुलिस सिर्फ छानबीन की दुहाईती रही है टक्कर करने वाला शक्स कौन था? वो गाड़ी कहां की थी? इसका इल्म पुलिस को नहीं है ऐसे में सवाल उठता है कि राजथानी की ट्राफिक विवस्ता पर क्या हर रोज राग को राजथानी की सड़कों पर मौत का नंगा नाज यो ही होता रहेगा? क्या हर रोज राइस जादे लोगों को रौन कर यू ही फरार होती रहेंगे? या ट्राफिक विवस्ता में सुधार भी आएगा? गुनाह के लिए जैपुर से दीपक चाबला की रिपॉर्ट क्या है?